हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? instanivesh Hindi यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत है। कुछ समय पहले हमने बात की थी एक नए इन्वेस्टमेंट एवेन्यूज के बारे में जिसका नाम था REIT, यानी real estate investment trust, जो आजकल बहुत ही पॉपुलर हो रहे हैं। उस वीडियो में हमने आपको बताया था कि REIT क्या होते हैं और कैसे काम करते हैं। आप नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक पा सकते हैं और उस वीडियो को देख सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि बेस्ट REIT चुनने के लिए क्या-क्या क्राइटेरिया है और सन 2021 में तीन मौजूद REIT में से आपके लिए कौन सा सबसे बेस्ट है। तो आगे बढ़ने से पहले हमारे मोटिवेशन के लिए आप इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और हाँ, ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, जैसा मैंने आपको अपने पहले वाले वीडियो में बताया था कि सबसे पहले REIT का कंसेप्ट सन 2019 में आया। उसके बाद अब तक टोटल अगर देखा जाए तो तीन लिस्टेड REITs हैं जिनमें आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। हालांकि पिछले दो सालों में कोविड के कारण सब कुछ बंद था और real estate भी अपने बुरे वक्त से गुजर रहा था, पर अब धीरे-धीरे रेस्ट्रिक्शंस हट रहे हैं और ऑफिसेज वगैरह खुल रहे हैं, इसलिए वापस से real estate अब धीरे-धीरे डिमांड में वापस आ रहा है। अगर REIT से जुड़ी कुछ बेसिक्स की बात करें तो REIT एक ट्रस्ट के जैसा होता है जो इनकम जनरेट करने वाले real estate asset का एक portfolio होता है। आप इसे एक म्यूचुअल फंड जैसा समझ सकते हैं, जहां किसी म्यूचुअल फंड का मतलब किसी कंपनी के शेयर रखने से होता है, वहीं REIT की यूनिट का मतलब है real estate asset की ownership. मतलब इसमें आप real estate asset को पूरा पूरा ओन करते हैं। REIT में आपको समय-समय पर dividends मिलते हैं जो rental income से आते हैं और प्रॉपर्टी की वैल्यू तो समय के साथ बढ़ती ही रहती है और ये सभी उसके NAV में रिफ्लेक्ट होता है। सेबी के अनुसार अगर देखा जाए तो REIT को अपने 80% असेट को इनकम जनरेटिंग रखना पड़ेगा और rental income से होने वाली कमाई का 90% डिविडेंड देना होगा। ये सब तो हो गई REIT के बारे में बातें। अब आइए जानते हैं कि वो क्या क्राइटेरिया है जिसकी मदद से आप बेस्ट REIT सेलेक्ट कर सकते हैं। देखिए, अभी तो तीन ही REIT मार्केट में भी लिस्टेड हैं, पर भविष्य में हो सकता है कि और भी REIT आ जाएं, पर उनमें आपको क्या-क्या देखना होगा वो आपको मैं भी आगे बताता हूं। देखिए, इसे आप एक तरह का फंडामेंटल एनालिसिस भी कह सकते हैं, REIT का फंडामेंटल एनालिसिस। वैसे अगर आप स्टॉक्स का फंडामेंटल एनालिसिस के बारे में जानना चाहते हैं तो इससे रिलेटेड वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप उसका लिंक वहां से पा सकते हैं। तो सबसे पहला क्राइटेरिया जो हम यहाँ डिस्कस करने वाले हैं वह है occupancy rate, मतलब REIT के portfolio में कितना स्क्वायर फुट उपलब्ध है। अब जाहिर सी बात है, जितना occupancy rate रहेगा मतलब आपकी प्रॉपर्टी खाली नहीं है।
और इसलिए कंपनी की rental income और डिविडेंड भी बढ़ती रहेगी। कुल मिलाकर देखा जाए तो REIT की परफॉर्मेंस बढ़िया होगी और कैश फ्लो भी कंसिस्टेंट होगा अगर occupancy rate हाई है तब। हालांकि आइडियली वैसे देखा जाए तो 100% occupancy rate मुश्किल होता है और ऐसा नहीं होता है। अगला क्राइटेरिया है पोर्टफोलियो डाइवर्सिफिकेशन का। इसमें भी दो तरीके के डाइवर्सिफिकेशन हो सकते हैं। एक तो बिजनेस से रिलेटेड, मतलब उस REIT के पास केवल ऑफिस स्पेस ही है या उसके अलावा भी कोई और प्रॉपर्टी जैसे होटल, कोई इंडस्ट्री की ज़मीन, पार्क्स इत्यादि भी हैं। जितना अधिक डाइवर्सिफिकेशन रहेगा उतना इनकम में स्टेबिलिटी रहेगी। वहीं एक क्राइटेरिया और है कि कितने सिटीज़ में उस REIT का ऑफिस जो है वो कितने सिटीज़ में ऑपरेट करता है और वह कौन सी लोकेशन पे है और कैसी लोकेशन पे है। अब अगर एक ही जगह पर उसके सारे प्रॉपर्टी हैं तब हो सकता है कि उसमें ओवर सप्लाई का रिस्क आ जाए, इसलिए ये सब भी देखना जरूरी है। अगला क्राइटेरिया है REIT Sponsor के बारे में देखना। Sponsor एक तरह का प्रमोटर मान लें, जैसे हम शेयर्स में देखते हैं, जो उस प्रॉपर्टी को ओन करता है। अब जो Sponsor है उसकी ब्रांड वैल्यू बहुत जरूरी है। ब्रांड वैल्यू अगर अच्छी है इसका मतलब ये है कि उस पर भरोसा भी बढ़ जाता है। इसके अलावा उस REIT में Sponsor का होल्डिंग भी देखना जरूरी है कि वह कितना होल्डिंग, मतलब वो कितना परसेंट ओन करता है। अब बात करते हैं कि जो किराएदार हैं उनकी रेपुटेशन क्या है। मान लें अगर एमएनसी क्लाइंट्स हैं या फिर फॉर्चून 500 कंपनीज हैं तब डिफॉल्ट की संभावना बिल्कुल कम होती है। आप किराएदारों की पूरी लिस्ट की डिटेल्स और उससे रिलेटेड सभी जानकारियां उस REIT की वेबसाइट से निकाल सकते हैं। दोस्तों अगला फैक्टर है कि WALE, WALE यानी वेटेड एवरेज लीज एक्सपायरी, ये जितना अधिक रहता है उतना अच्छा होता है। WALE आपको बताता है कि कितने समय के बाद वह प्रॉपर्टी खाली हो जाने वाली है, तो जितने अधिक से अधिक WALE रहेगा किसी REIT का उतना ही उसके लिए बढ़िया है। नेक्स्ट क्राइटेरिया है Debt और लोन्स, और जाहिर सी बात है ये कम से कम ही होना चाहिए। पर हमें यहाँ यह भी देखना होगा कि अगर कंपनी ने कोई लोन लिया है तो धीरे-धीरे Debt की परसेंटेज कम कर रही है कि नहीं। और लास्ट क्राइटेरिया है कि NAV, जो उस REIT का करंट प्राइस को दिखाता है। अब आइए जानते हैं कि अभी यानी अक्टूबर 2021 में India में कुल कितने REITs लिस्टेड हैं। दोस्तों सबसे पहला REIT है Brookfield India real estate trust, जो ब्रुकफील्ड एएमसी के द्वारा संचालित है। दूसरा है mindspace reit, जो फेमस के रहेजा ग्रुप का है, और तीसरा है Embassy REIT, जो कि एम्बेसी और ब्लैकस्टोन के द्वारा संचालित है। अब हम लोग एक एक करके डिटेल्स में इनके बारे में बात करेंगे। सबसे पहला है ब्रुकफील्ड इंडिया REIT, जो बड़े इंस्टीट्यूशन द्वारा मैनेज किया जाता है। अब यहाँ पे सबसे बड़ा इंस्टीट्यूशन कौन है? यहाँ पे बहुत बड़ा इंस्टीट्यूशन है ब्रुकफील्ड एएमसी। ब्रुकफील्ड REIT के सारे एसेट्स जो हैं वह कोलकाता, गुरुग्राम और नोएडा में फैले हुए हैं।
जिनमें से इनका सबसे बड़ा जो मार्केट शेयर है वह एनसीआर यानी नॉर्थ कैपिटल रीजन में है। अगर brookfield REIT का portfolio देखेंगे तो आप पाएंगे कि ये मेनली ऑफिस स्पेस ही होल्ड करता है और उनके द्वारा आई हुई rental income ही इनका मेन सोर्स है। इनके पास बढ़िया किराएदार हैं जिनमें कुछ बड़े नाम हैं, एक्सेंचर, टीसीएस, कॉग्निजेंट जैसे कुछ नाम। brookfield REIT का occupancy rate सबसे अधिक है, पर इनके पास अपने बाकी पीयर्स के कंपैरिजन में थोड़ा अधिक कर्ज है, पर आप देखेंगे कि वह बहुत तेजी से डाउन भी आता जा रहा है। अब आइए brookfield REIT के कुछ इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स पर ध्यान देते हैं। जैसे हमने पहले बात किया कि इसका occupancy rate सबसे ज्यादा है, तो आप देखेंगे कि इसका occupancy rate 90% से ज्यादा है। और लीज एक्सपायरी की बात करें यानी WALE जिसकी हमने बात की थी वह साढ़े छह साल से अधिक की है। टोटल Debt की बात करें तो वह घटते हुए क्रम में है, लेकिन हाल फिलहाल में 2120 करोड़ का Debt है। और टोटल एरिया इस REIT के पास कितना है अभी तक, तो देखेंगे तो 14 मिलियन स्क्वायर फुट है। और ये जो 8.2 देख रहे हैं ये नया एरिया आने वाला है, तो इस पे भी इनका काफी काम चल रहा है। अगर रेवेन्यू ग्रोथ की बात करें तो रेवेन्यू ग्रोथ में एफ आई ट्वेंटी के कंपैरिजन में एफ आई ट्वेंटी वन में माइनस नाइन पॉइंट एट परसेंट थोड़ा डाउन है। आप देखेंगे कि अगर twenty one, F I twenty one की बात करें तो फिर आठ सौ तिरसठ करोड़ की कमाई है। वहीं अगर पुराना अपना एफ आई ट्वेंटी की बात करें तो नौ सौ छप्पन करोड़ की कमाई है, बट ये थोड़ा सा है जो कि बाद में आगे कवर हो जाएगा। एबिटा की बात करें तो वह इंक्रीजिंग ट्रेंड में है। आप देखेंगे तो पाँच सौ ग्यारह करोड़ का एबिटा है जो कि अभी एफ आई ट्वेंटी वन का है। वहीं एफ आई ट्वेंटी की बात करेंगे तो फोर एटी टू पॉइंट नाइन है। और आर ओ यानी रिटर्न ऑन एसेट जो है वह कंसिस्टेंट है। अब आइए जानते हैं Embassy REIT के बारे में। दोस्तों Embassy REIT पहला लिस्टेड REIT है और इसके पास सबसे बड़ा लीजिंग एरिया है। हालांकि इसका कारोबार बैंगलोर, मुंबई और पुणे में है, पर देखेंगे तो सबसे अधिक यानी बहत्तर प्रतिशत बैंगलोर का ही है, जिसके कारण एक कंसंट्रेशन रिस्क की भी समस्या हो सकती है। Embassy REIT का सबसे बड़ा एडवांटेज है कि इसका बिजनेस डाइवर्सिफाइड है, मतलब इनके पास ऑफिस स्पेस तो है ही, उसके अलावा भी दो होटल और एक सौ मेगावाट का सोलर पावर प्लांट भी है। इसके अलावा इनके किराएदार अगर आप देखेंगे तो ब्लू चिप कंपनियां और फॉर्च्यून 500 कंपनियां हैं जो बढ़िया है। वैसे कोविड के कारण इनका बिजनेस थोड़ा कमजोर था, खासकर जो इनका होटल वाला सेगमेंट है, पर अब ट्रैवल और टूरिज्म के स्टार्ट होने के साथ-साथ आगे इनके लिए काफी फायदा मिलने की संभावना है, जो कि काफी अच्छा रहेगा। अब आइए इसके कुछ इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स पर ध्यान दे लेते हैं। दोस्तों इसका जो occupancy rate है वह जो हमने पहले ब्रुकफील्ड वाली बात किया था उससे थोड़ा सा कम है, यानी ये लगभग अट्ठासी परसेंट के आसपास इनका occupancy rate है। अगर लीज एक्सपायरी की बात करें तो सबसे अधिक है यानी सात साल। टोटल Debt इनका डिक्रीजिंग है, कुछ खास इनके पास Debt नहीं है। और टोटल एरिया जैसे मैंने बताया कि सबसे बड़ा है यानी बयालीस दशमलव पाँच मिलियन स्क्वायर फुट का एरिया है, तो काफी बड़ा है। रेवेन्यू ग्रोथ इनका इंक्रीजिंग ट्रेंड में है। आप देखेंगे तो एफ वाई ट्वेंटी वन में इन्होंने तेईस सौ साठ करोड़ कमाए थे एज कंपेयर टू एफ वाई ट्वेंटी में, जो कि इक्कीस सौ चौवालीस करोड़ था। एबिटा भी इंक्रीजिंग ट्रेंड में है। आप अगर फिगर्स की बात करें तो चौदह सौ बानवे करोड़ वर्सेस बारह सौ छब्बीस करोड़ और आर ओ ए जो यानी रिटर्न ऑन एसेट्स है वो कंसिस्टेंट है। दोस्तों ये डेटा जो है ये मार्च दो हज़ार इक्कीस का डेटा है जो उसकी वेबसाइट से लिया गया है। अब आइए बात करते हैं तीसरे और अंतिम यानी mindspace reit के बारे में, जिसके portfolio में भी ऑफिस स्पेस ही है, पर इनका बिजनेस चार अलग-अलग मेजर लोकेशंस पे है। जैसे आप देखेंगे मुंबई, पुणे, हैदराबाद और चेन्नई में फैला हुआ है। माइंड स्पेस जो REIT है वह बाकी दोनों से अधिक पोस्ट टैक्स यील्ड देता है, जो कि काफी अच्छा है। mindspace reit के सभी एसपीवी यानी स्पेशल पर्पस व्हीकल खुद के ओन्ड हैं, केवल हैदराबाद को छोड़कर, जिसमें करीब ग्यारह प्रतिशत हिस्सेदारी एपी गवर्नमेंट की है। अब आइए कि mindspace reit से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स पर ध्यान दे लेते हैं। दोस्तों mindspace reit की बात करें तो इसका occupancy rate जो है बाकी जो दोनों REITs हैं उनके कंपैरिजन में सबसे कम है, यानी चौरासी प्रतिशत। लीज एक्सपायरी की बात करें तो वो भी कम ही है, छह साल। टोटल डेट डिक्रीजिंग ट्रेंड में है। एरिया की बात करें तो दोनों के बीच में आता है, यानी लगभग तीस million square foot. Revenue growth increasing trend में है। आप देखेंगे एफ वाई ट्वेंटी वन में इसने सोलह सौ उनतीस करोड़ का प्रॉफिट पोस्ट किया था as compare to F Y twenty में पंद्रह सौ पचास करोड़। एबिटा की बात करें तो वह थोड़ा डिक्रीजिंग ट्रेंड में है, सिक्स सिक्सटी नाइन करोड़ है एफ वाई ट्वेंटी वन में वर्सेस दस सौ अट्ठारह का। आर ओ ए जो है वो भी डिक्रीजिंग ट्रेंड में है स्लाइटली अगर देखा जाए तो। ये है माइंड स्पेस का कुल डिटेल्स। दोस्तों अब चलिए इन तीनों REITs का NAV यानी नेट एसेट वैल्यू देखते हैं कि क्या है। इसके लिए ये डेटा हमने स्क्रीनर वेबसाइट से लिया है और ये दो अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस का डेटा है। आप देख सकते हैं कि Embassy REIT का NAV तीन सौ चालीस है, माइंड स्पेस का तीन सौ आठ और ब्रुकफील्ड का दो सौ सत्तर के आसपास है कहीं। वैसे मार्केट कैप के लिहाज से Embassy REIT सबसे बड़ा है, ब्रुकफील्ड नया है इसलिए उसके कुछ डेटा उपलब्ध नहीं है। वैसे आप पूरी डिटेल्स अगर चाहें तो उसके वेबसाइट से पा सकते हैं। अब आते हैं सबसे बड़े क्वेश्चन पे कि इन तीनों में से सबसे बढ़िया कौन सा REIT है जिसमें आपको सन दो हज़ार इक्कीस में इन्वेस्ट करना चाहिए। देखिए, आगे बढ़ने से पहले आपको बताता चलूं कि ये वीडियो केवल आपके एजुकेशन के उद्देश्य से बनाई गई है और आप इसे कोई रिकमेंडेशन ना समझें। आप पहले अपनी रिसर्च कर लें तब इसमें इन्वेस्ट करें। वैसे देखा जाए तो धीरे-धीरे real estate सेक्टर अब जोर पकड़ रहा है और REIT investment थोड़ा अलग टाइप का भी है, इसलिए काफ़ी अच्छा है और काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टर्स इसमें रुझान भी अपना काफ़ी ज़्यादा दिखा रहे हैं। एक तरह से देखा जाए तो सभी REIT की बैलेंस शीट मोर और लेस सेम टाइप की है और ये आप पर डिपेंड करता है कि आप किस प्रकार के REIT को अपना प्रेफरेंस देते हैं। मेरे हिसाब से अगर बात करूं तो brookfield REIT आज के लिहाज से एक बेस्ट इन्वेस्टमेंट हो सकता है, क्योंकि इनके पास सबसे हाई occupancy rate है, इनका डिविडेंड यील्ड भी हाई है, इनके पास स्टेबल कैश फ्लो है और आने वाले समय में इनका एक्सपेंशन भी तगड़ा होने वाला है। ब्रुकफील्ड थोड़ा रिस्की तो है क्योंकि इनमें बाकियों का कंपैरिजन में डेट थोड़ा सा अधिक है, पर कंपनी इसे लगातार कम करती जा रही है, ये एक प्लस पॉइंट है।
इसलिए अगर आप एक रिस्क टेकर हैं और अधिक ग्रोथ पाना चाहते हैं तब आपके लिए ब्रुकफील्ड बहुत अच्छा है। इनका बस एक डिसएडवांटेज समझ आता है कि ये मेनली एनसीआर रीजन में कंसंट्रेटेड हैं, पर अगर आप देखेंगे मेक इन इंडिया इनिशिएटिव की वजह से नोएडा में काफ़ी सारी कंपनीज आ रही हैं। जैसे अभी देखें सैमसंग भी आने वाली है, इसके बारे में मैंने न्यूज़ में पढ़ा था, जो कि काफ़ी बढ़िया है। हमारा अगला REIT है Embassy REIT, जो पहला रनर अप है। Embassy के साथ एडवांटेज है कि इनका ऑक्यूपेंसी बढ़िया है, प्रॉफिट्स भी बढ़ रहे हैं और इनका हाईएस्ट लीज एक्सपायरी रेट है और बढ़िया डाइवर्सिफाइड बिजनेस भी है। सबसे बड़े लीज एरिया के साथ embassy REIT high growth investors के लिए काफी अच्छा है। जैसा मैंने आपको पहले बताया कि इनके portfolio में होटल्स भी हैं और टूरिज्म बूस्ट होने के साथ साथ इनको काफी अच्छा फायदा भी मिलेगा। एक बड़ा डिसएडवांटेज है कि इनका बड़ा बिजनेस बैंगलोर में ही कंसंट्रेटेड है, जिसके कारण एक कंसंट्रेशन रिस्क जैसा बन जाता है। अब आइए बात करते हैं सेकंड रनर अप यानी mindspace reit की, जो मेजर सिटीज में डाइवर्सिफाइड है, मतलब मेजर मेजर सिटीज में इनका बिजनेस फैला हुआ है। mindspace reit के प्रॉफिट्स भी बढ़ रहे हैं, इनके पास कर्ज कम है और टैक्स फ्री डिविडेंड भी अधिक है, मतलब ये टैक्स फ्री dividends पे अधिक फोकस करते हैं। mindspace reit conservative investors के लिए काफी अच्छा है, जो बढ़िया डिविडेंड रेट चाहते हैं। इनकी प्रमोटर होल्डिंग सबसे अधिक है, पर occupancy थोड़ी बहुत कम है। इसके अलावा इनका कैश फ्लो भी तनिक अनस्टेबल है। तो दोस्तों यही था REITs को चुनने के बारे में सब कुछ। आशा करता हूं कि ये video आपको ज़रूर पसंद आई होगी और आपको इससे बहुत कुछ सीखने को भी मिला होगा। हमें कमेंट करके बताएं कि आप इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड और क्या जानकारी चाहते हैं। ऐसे ही निवेश से संबंधित इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल instanivesh को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।